Hi everyone, Next JS के इस पार्ट के अंदर हम लोग PUT API बनाने वाले हैं स्टैटिक डाटा के साथ में, और यहाँ पे हम लोग कोई भी डेटाबेस यूज नहीं करने वाले। इसका रीजन मैं आपको लास्ट की तीन चार वीडियोस के अंदर बार बार बता चुका हूँ, सो फिर से रिपीट नहीं करूंगा, अदरवाइज वीडियो ऐसी लेंथी हो जाएगी। ठीक है, सो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा PUT API मेथड का यूज क्या होता है। उसके बाद में Route API वाली फाइल के अंदर हम लोग पुट मेथड के लिए कोड लिखना स्टार्ट करेंगे, URL पैरामीटर से हम लोग आईडी गेट करेंगे और बॉडी से हम लोग पेलोड गेट करेंगे। लास्ट के अंदर हम लोग Postman के साथ हमारी एपीआई को अच्छे से टेस्ट भी करने वाले हैं, और नेक्स्ट पार्ट के अंदर इस एपीआई को हम लोग यूआई के साथ में इंटीग्रेट कर देंगे, यूआई में इस एपीआई को कॉल करके देख लेंगे। और ये हमारी प्लेलिस्ट है, चालीस वीडियोस आ चुकी हैं और भी बहुत सारे वीडियोस आएंगे, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। ये प्लेलिस्ट आपकी डेफिनेटली हेल्प करेगी Next JS की जॉब के लिए भी और Next JS के प्रोजेक्ट के लिए भी। सो पूरी प्लेलिस्ट देखना अच्छे से लेटेस्ट वर्जन के साथ है। ठीक है, अब पहले क्वेश्चन की तरफ आते हैं कि पुट मेथड एपीआई का यूज क्या होता है। और ये क्वेश्चन इंटरव्यूज के अंदर भी पूछा जाता है। मैं चार टाइप के मेथड होते हैं एपीआई के, सबका यूज मैं अगेन एक बार फिर से बता देता हूँ, वैसे मैं पहले भी बता चुका हूँ। देखो चार मेथड कौन से कौन से होते हैं, गेट, पोस्ट, पुट जो यहाँ पे है, और डिलीट। गेट मेथड हम लोग तब यूज करते हैं जब डायरेक्टली हम लोग एपीआई के थ्रू डाटा को फेच करते हैं। पोस्ट मेथड तब यूज करते हैं जब हमें डाटा के अंदर, डेटाबेस के अंदर कोई डाटा को स्टोर करवाना होता है, सेव करवाना होता है। और पुट मेथड, ये वाला मेथड तब यूज करते हैं जब हमें डाटा को अपडेट करवाना होता है। और डिलीट मेथड तब यूज करते हैं जब हमें डेटाबेस में से कोई एंट्री को डिलीट करना होता है। ऑलराइट, चीजें समझ में आ गई। अच्छा, अब हम लोग क्या करते हैं, Route API वाली फाइल के अंदर हम लोग पोस्ट पुट मेथड है उसके लिए एक फंक्शन बनाते हैं। और एक चीज जो यहाँ पे बहुत इंटरेस्टिंग आपको पता होनी चाहिए, हम लोगों ने दो फाइल क्रिएट कर रखी हैं। अगर मैं यहाँ पे एपीआई वाले फोल्डर के अंदर जाऊँ ना, तो दो टाइप के Route क्रिएट कर रखे हैं हम लोगों ने। एक तो डायरेक्टली है जिसके अंदर हम लोगों ने सिंगल नॉर्मल गेट और पोस्ट वाला एपीआई को बना रखा है, और एक और है हमारे पास डायनेमिक फोल्डर है जो हमारा आईडी वाला, इसके अंदर हम लोगों ने एक गेट मेथड एक कॉल कर रखा है। तो हमें पुट मेथड है वो कहां पे कॉल कर, कहां पे बनाना है, बाहर वाली फाइल के अंदर या अंदर वाली फाइल के अंदर? अंदर वाली फाइल के अंदर जो हमारा डायनेमिक एपीआई Route है उसके अंदर। अब ऐसा क्यों? देखो, जैसे हम लोगों ने यहाँ पे वीडियो नंबर जो अगर मैं आपको दिखाऊं यहाँ पे 36 वाला है, इसके अंदर हम लोगों ने एक एपीआई बनाई थी जिसके अंदर सिंगल यूजर का डेटा आ रहा था उसकी आईडी के बेस के ऊपर। तो यहाँ पे हम लोगों ने आईडी गेट करी थी। सेम इसी तरीके से जब भी हम लोग पुट मेथड यूज करते हैं तो हमें डायनेमिक यूआरएल चाहिए होता है। यूआरएल के अंदर बार बार आईडी चेंज होती रहती है। तो इसीलिए आपको जो पोस्ट पुट के लिए जो आपको एपीआई मेथड बनाना है वो आप लोग डायनेमिक Route वाले फोल्डर के अंदर बनाओगे। तो इसके अंदर हम लोग उसको बनाने वाले हैं। ठीक है, अब बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कोड ऑलमोस्ट सिमिलर ही है, तो मैं यहाँ पे करूंगा एक्सपोर्ट फंक्शन पुट, और पुट के अंदर हम लोग यहाँ पे दो चीजें गेट करेंगे, again request and content. Alright, अच्छा इसके अंदर फिर हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले पेलोड ले लेते हैं। सो पेलोड हम लोग कैसे लेते हैं, डायरेक्टली अगर आप जाओगे रिक्वेस्ट वाली जो बॉडी है, रिक्वेस्ट के जेसन को हम लोग यहाँ पे इस जो रिक्वेस्ट है उसको जेसन में कन्वर्ट कर लेते हैं और हमें यहाँ पे हमारा जो पेलोड है वो मिल जाता है। एंड uh, जो हम लोग यहाँ पे इसको जेसन में कन्वर्ट करते हैं, ये प्रॉमिस रिटर्न करता है तो हमें अवेट यूज करना पड़ता है, और अवेट अवेट हम लोग डायरेक्टली यूज नहीं कर सकते, इसको हमें एक असिंक फंक्शन बनाना पड़ता है, तो मैं इसको असिंक बना देता हूँ। परफेक्ट। अच्छा, तो हमारे यहाँ पे पेलोड आ जाएगा। अब जब हमारा पेलोड आएगा ना तो कुछ कैसा आएगा मैं आपको बताता हूँ। अगेन मैं इसको दोबारा से क्रिएट करता हूँ एक पुट मेथड को। Postman के ऊपर जाओगे, यहाँ से पुट मेथड सेलेक्ट करो, यहाँ पे यूआरएल दो आपका। सो यूआरएल जब भी जाएगा ना आपका तो इस तरीके से जाएगा, मान लो एपीआई यूजर्स, और जो भी आप आईडी चेंज करना चाहते हो, फर्स्ट आईडी को अपडेट करना चाहते हो, डाटा को अपडेट करना चाहते हो, सेकंड को, थर्ड को, वो भी। सो मान लो अभी के लिए मैं इसकी आईडी मेरे पास यहाँ पे ट्वेंटी, बिकॉज अगर मैं आपको दिखाऊं मेरे पास कौन सा कौन सा डाटा है तो आपको ये चीज़ पता होगी कि हमारे पास चार टाइप के ही डाटा हैं जिनकी आईडी है हमारे पास यहाँ पे 23, 22, 21 एंड 20। सो मैं यहाँ पे 20 वाली आईडी एक बार के लिए सिलेक्ट करता हूँ। वैसे कुछ भी कर सकते हो, स्टैटिक है, बट स्टिल मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। और पुट मेथड यहाँ पे स्टोर करोगे तो अभी इसने 500 दिया बिकॉज ये पे भी रेडी नहीं है, तो इसकी बॉडी के अंदर जाओगे आप, बॉडी के अंदर जाने के बाद में सिलेक्ट करोगे रो और यहाँ पे जेसन सेलेक्ट करोगे, ठीक है। और जो यहाँ से आप डाटा भेजोगे ना, ये वाला जो डाटा भेजोगे ये तो मिलेगा इस आ, इस फाइल को हटा के बताता हूँ, रिक्वेस्ट जेसन के अंदर यहाँ पे, ठीक है। और जो आप यहाँ पे आईडी भेजोगे ना, ये वाली आईडी, बिकॉज ये भी चाहिए आपको, ठीक है, ये मिलेगी आपको इस तरीके से content dot parameter dot ID. So अगर मुझे यहाँ पे आईडी चाहिए होगी तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ आईडी लेट आईडी, या फिर यहाँ पे लिख दूं let user ID equal to content dot params dot ID, ठीक है। तो हमें दोनों चीजें मिल जाएंगी यहाँ पे। अच्छा, अब एक बार के लिए वेरीफाई भी करना है कि हमें मिल भी रही है कि नहीं मिल रही है। सो मैं यहाँ पे सबसे पहले पेलोड चेक करता हूँ कि मिल रहा है कि नहीं मिल रहा। और अगेन कुछ ना कुछ आपको यहाँ पे रिटर्न करना पड़ता है, तो अभी के लिए चलो ठीक है, एक बार डायरेक्टली इसको चेक करते हैं, इसके बाद रिटर्न का भी देखते हैं क्या हमें मिलता है। ओके, सो मुझे यहाँ पे कुछ डाटा लिखना पड़ेगा, जैसे कि मैं यहाँ पे लिखता हूँ नेम, और नेम मैं यहाँ पे लिख देता हूँ अनिल, ठीक है। लास्ट में मेरा नेम जहाँ पे जो भी था अब वो अनिल में कन्वर्ट हो जाएगा। उसके बाद में मैं एज लिखता हूँ, और लेट से कि मेरी एज पहले गलत थी, मे बी मैंने 28 दे रखी होगी, सो एज लेट से मुझे करनी है 25, ठीक है। After that email, and email के अंदर मैं यहाँ पे करता हूँ Anil at the rate A B C dot com, ठीक है। तो जैसे मैं इसको यहाँ पे रिक्वेस्ट करूँगा तो यहाँ पे एरर तो आया, बट क्या मुझे यहाँ पे रिक्वेस्ट मिली? अच्छा, मुझे यहाँ पे रिक्वेस्ट भी नहीं मिली। सो, मुझे कुछ ना कुछ इसके रिस्पॉन्स में भी लिखना पड़ेगा, अदरवाइज ये एरर देता रहेगा, ठीक है। तो अभी के लिए मैं क्या करता हूँ, रिटर्न, और रिटर्न के अंदर हम आपको पता है कि नेक्स्ट रिस्पॉन्स यूज कर रहे हैं, चार पांच बार मैं बता चुका हूँ लास्ट की एपीआई के अंदर, तो मैं आपको यहाँ पे लिखता हूँ नेक्स्ट रिस्पॉन्स डॉट जेसन, और इसके अंदर मैं सिंपली कर देता हूँ let's say रिजल्ट ट्रू। अभी के लिए जस्ट मैंने कुछ भी लिखा है, इसको बाद में चेंज कर दूंगा। अब चेक करते हैं क्या प्रॉपरली काम कर रहा है क्या। तो इसने अगेन यहाँ पे एक एरर दिया। एक पॉसिबल रीजन ये भी हो सकता है कि हमको यहाँ पे इसको ऑब्जेक्ट बनाना था जो हम लोगों ने नहीं बनाया, और भी एरर हो सकता है। लेट मी सी, मेरे हिसाब से चलेगा। अच्छा देखो यहाँ पे 200 आ गया, परफेक्टली चल गया ये। सो, अब हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि जो हम लोगों ने यहाँ पे रिक्वेस्ट भेजा था ये हमें मिल गया। देखो नेम, एज, ईमेल आईडी और एबीसी। तो अगर मैं इसमें कुछ चेंज करता हूँ, जैसे कि मैंने यहाँ पे कर दिया 30, इसको मैं रिक्वेस्ट करता हूँ तो आपको यहाँ पे 30 मिल जाएगा, ठीक है, ये मिल गया। अच्छा अब हम लोग ये भी चेक कर लेते हैं, ये तो हमें मिल गया पेलोड, तो क्या हमें यूजर आईडी भी मिल रही है, ये भी चेक कर लें। सो मैंने यहाँ पे पेस्ट करा, यहाँ पे आता हूँ, हिट करता हूँ तो आ, इसने ट्रू दिया और यहाँ पे देखते हैं हमारे पास रिक्वेस्ट आईडी 20 थी, ये भी हमें मिल गई, दोनों चीजें मिल गई, ठीक है। सो जैसे ही डेटा अपडेट होगा उसके बाद में चारों की चारों, दोनों की दोनों चीजें रिटर्न होती है, आईडी भी और बॉडी भी, ठीक है। सो बेटर मैं क्या करता हूँ यहाँ पे पेलोड डॉट आईडी, ठीक है, इस तरीके से कर लूंगा और यहाँ पे लिख दूंगा यूजर आईडी। और बेटर टू भी इतना शॉर्ट, इतना लिखने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली इसी को डाल दो इस आईडी के अंदर, सो हमें इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है, ऐसा कर सकते हैं। देन अब अगर आप, अब आप पेलोड को चेक करोगे कि पेलोड के अंदर मेरे पास क्या है, तो मैं फिर से लॉग लिखूंगा और एक चीज पूछता हूं मैं आपसे, जो कंसोल डॉट लॉग लिख रहा हूं यहां पे क्यों आ रहे हैं हमारे पास, ठीक है, इसका रीजन क्या है ये मुझे बताओ। ये मैं आपको बहुत बार बता चुका हूँ लास्ट वाली वीडियो के अंदर, बट फिर से मुझे बताओ कमेंट सेक्शन के अंदर। अच्छा, और मैं फिर से इसको हिट करता हूँ, जैसे मैं इसको हिट करता हूँ वापस यहाँ पे आया तो देखो मुझे आईडी भी यहाँ पे मिल गई, सब कुछ परफेक्ट है, ग्रेट। अब हम लोग क्या कर सकते हैं, इस डेटा को यहाँ से रिटर्न कर सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे आके सबसे पहले मैं यहाँ पे लिखूंगा रिजल्ट, इसमें लिख देता हूँ सक्सेस, या फिर हाँ रिजल्ट के अंदर मैं डायरेक्टली कर देता हूँ रिजल्ट पेलोड, और देन इसके बाद में एक चीज और लगा देते हैं यहाँ पे सक्सेस, कि सक्सेस हुआ कि नहीं हुआ, सक्सेस यहाँ पे कर देते हैं ट्रू। देन उसके बाद में एक और यहाँ पे लिखेंगे स्टेटस, स्टेटस लिखेंगे हम लोग 200, ठीक है, ओके। अच्छा, अब हो सकता है कि कोई एक चीज प्रेजेंट ना हो इसके अंदर, जैसे हम लोगों ने लास्ट वाले पार्ट के अंदर वैलिडेशंस लगाई थी ना, यहाँ पे देखो, यहाँ पे अगर पेलोड में नेम, एज या फिर ईमेल एड्रेस या फिर कुछ भी नहीं है तो फिर इसको एरर भी तो रिटर्न करना चाहिए, राइट। सो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इफ पेलोड डॉट आईडी अगर प्रेजेंट नहीं है, अगर पेलोड आईडी किसी वजह से नहीं आ पाई, या फिर नोट यानी कि पेलोड डॉट नेम अवेलेबल नहीं है, या फिर not payload dot age available नहीं है, या फिर not payload dot email email available नहीं है। अगर इनमें से कुछ भी नहीं आया तो भी ये रिटर्न करेगा, बट तब ये एरर रिटर्न करेगा, ठीक है। एरर मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सबसे पहले रिजल्ट में कह दूंगा data request data is not valid, ठीक है, ये कर देंगे। सक्सेस हम लोग कर देंगे यहाँ पे फॉल्स, ठीक है। और जो हमारे पास यहाँ पे स्टेटस आ रहा है इसको हम लोग 400 कर देते हैं, ठीक है। अब एक बार फिर से चेक करते हैं, यहाँ पे आते हैं, परफेक्टली चल रहा है, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। बट अभी मैं यहाँ से आईडी गायब कर देता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे आईडी गायब करूंगा तो इसने बोला डेटा इज नॉट वैलिड, ठीक है। और अगर लेट से कि मैं एज को कुछ गलत गलत भी कर देता हूँ, यहाँ पे एज की जगह पे एज वन भी कर देता हूँ, तो भी मुझे ये वाला एरर मिलना चाहिए, ठीक है, डेटा इज नॉट वैलिड. और तीनों की तीनों परफेक्टली फील्ड भेजूंगा और यहाँ पे आईडी भेजूंगा तो परफेक्टली काम करेगा, परफेक्ट। सो इस तरीके से हम लोग पुट एपीआई बना सकते हैं। नेक्स्ट वाले पार्ट के अंदर हम लोग इसको इंटीग्रेट कर लेंगे। इंटरव्यू क्वेश्चन क्या क्या पूछे जा सकते हैं, देखो पहली चीज पुट मेथड एपीआई का यूज क्या, इवन किसी भी मेथड का पूछा जा सकता है, कितने टाइप के मेथड होते हैं, पुट, गेट, पोस्ट, डिलीट, इनका यूज क्या होता है, किस तरीके से हम लोग रिक्वेस्ट से आईडी गेट कर सकते हैं, किस तरीके से हम लोग बॉडी गेट कर सकते हैं, ठीक है, और किस तरीके से हम लोग कंडीशंस चेक कर सकते हैं, ये सारी चीजें पूछी जा सकती हैं। स्टेटस 200 है क्या मतलब होता है, 201 है क्या मतलब होता है, यहाँ पे 400 करा इसका क्या मतलब है, 404, 500 है क्या मतलब होता है, इनके बारे में भी कभी कभी छोटी छोटी चीजें पूछी जा सकती हैं, right. So that's all for this part. कुछ क्वेश्चन है, कुछ क्वेरी है तो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Please don't forget to subscribe my channel, like this video, share your feedback in comment section, और ये मेरा पेटीएम का डोनेशन नंबर है। Thank you guys, thank you so much.